Hi friends, veteran actress Mumtaz, जो अपने ज़माने की खूबसूरत एक्ट्रेस रही हैं, जिन्होंने bollywood की काफ़ी शानदार फिल्मों में काम किया है, काफ़ी हिट फिल्में दी हैं, उन्होंने अपने पास्ट से जुड़ी हुई एक बात का खुलासा किया। Mumtaz जी ने कहा कि वो Shammi Kapoor से बेहद प्यार करती थी। उन्होंने कहा कि वो और Shammi Kapoor जी काफ़ी लंबे अरसे तक एक relationship में थे, दोनों बेहद एक दूसरे से प्यार करते थे, पर जब Shammi Kapoor ने मुझे शादी के लिए proposed किया तो मैंने साफ मना कर दिया। और इस चीज़ का रीज़न था कि उस समय कपूर परिवार की बहुएं फिल्मों में काम नहीं कर सकती थी। Mumtaz ने कहा कि उस समय मैं सिर्फ 17 साल की थी और Shammi Kapoor मुझसे 18 साल बड़े थे। उस समय मेरे लिए शादी का फैसला करना बहुत जल्दबाजी थी क्योंकि मुझे कुछ बनना था। मैंने Shammi Kapoor से बहुत प्यार किया और Shammi Kapoor ने भी मुझे दिल से बहुत प्यार किया, लेकिन जब शादी की बात आई तो मैंने शादी से साफ मना कर दिया। और उसके बाद हमेशा मेरे दिल में ये मलाल रहा कि मैंने क्यों Shammi Kapoor को शादी के लिए मना किया, मैं उनसे शादी नहीं कर पाई। Mumtaz ने आगे अपने interview में बात करते हुए कहा कि अगर उस समय हमारी शादी हो जाती तो वो कुछ ज़्यादा अरसे तक नहीं टिक सकती थी। और आगे उन्होंने कहा, शायद एक तरफ मेरा फैसला सही था Shammi Kapoor को शादी के लिए मना करने का, क्योंकि मैं एक्टिंग में आगे बढ़ना चाहती थी, मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ पाना चाहती थी और अगर मैं Shammi Kapoor से शादी कर लेती तो मैं आगे एक्टिंग नहीं कर पाती, क्योंकि कपूर फैमिली का यही फैसला था कि एक बार शादी हो गई तो उसके बाद आप फिल्मों में काम नहीं कर सकते। वेल, ये बात तो सभी को पता है, करीना और करिश्मा कपूर की माँ बबीता कपूर वो भी शादी के बाद एक्टिंग नहीं करती थी और फिर Shammi Kapoor की वाइफ गीता बाली ने भी एक्टिंग छोड़ दी शादी के बाद। वेल, ऋषि कपूर और नीतू कपूर की शादी के बाद भी नीतू कपूर काफ़ी सालों तक एक्टिंग से दूर ही रही। अब काफ़ी अरसे बाद वो हमें फिल्मों में नज़र आती हैं, लाइव शोज़ में नज़र आती हैं। वेल, अब कपूर फैमिली की सोच बदल गई है, ज़माना बदल गया है। आलिया भट्ट अब लगातार फिल्मों में काम कर रही हैं कपूर फैमिली की बहू होने के बाद भी। दोस्तों, आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए और भी ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.